तो आज हम बात करेंगे बच्चों limitation of the octet rule की। हमने octet rule पहले पढ़ लिया था। क्या था octet rule? कि हर एटम ये चाहता है कि अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर ले, that means उसके आउटरमोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट कर ले, वो हर एटम ये चाहता है। बट आज हम पढ़ेंगे कि इसकी लिमिटेशंस क्या है, क्या क्या लिमिटेशंस हो सकती है। तो पहला मैं बात करता हूं the incomplete octet of the central atom. कई जगह ऐसा होता होगा जहां पर ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता होगा सेंट्रल एटम का, फिर भी वो स्टेबल होते होंगे। बात क्लियर है? या और इसको क्या बोल सकते हैं? इसको बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल या फिर हाइपोवैलेंट मॉलिक्यूल बोल सकते हैं, जिनके अंदर इनकम्प्लीट ऑक्टेट होता है सेंट्रल एटम का। बात क्लियर है? तो क्या होता है, इसको डेफिनेशन डिफाइन कैसे करेंगे? In some compound the number of atom surrounding the central atom is less than eight. मैंने क्या बोला था बच्चों? मैंने यही बोला कि कुछ कंपाउंड ऐसे होते हैं, कुछ मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जिसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं वो आठ से कम होते हैं, that means incomplete octet होता है वहां पर। बात क्लियर है? This is specially the case with element having less than four valence electron. और ऐसे एटम या ऐसे एलिमेंट्स कौन से होते हैं? ऐसे एलिमेंट वो होंगे जिसके अंदर वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार से कम प्रेजेंट होते हैं बच्चों। बात क्लियर है? फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूं एल आई सी एल की। देख पा रहे हैं आप एल आई सी एल कैसे जुड़ा हुआ है? एल आई सी एल एक सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है एल आई सी एल। अब यहां पर मैं एल आई की बात करूं, क्या एल आई का ऑक्टेट कंप्लीट है बच्चों? नहीं, यहां पर एल आई का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। तो एल आई के में कितने इलेक्ट्रॉन हुए बच्चों काउंट कीजिए। एल आई के पास कितने इलेक्ट्रॉन हुए बताइए। इसके आउटर मोस्ट शेल की मैं बात करूं तो एल आई के पास केवल और केवल दो ही इलेक्ट्रॉन हुए। बात क्लियर है यहां तक? इसी तरह मैं बात करूं बी ई एच टू की, ये देखिए आप बी ई एच टू, यहां भी बेरिलियम का क्या ऑक्टेट कंप्लीट दिखाई दे रहा है आपको? नहीं बच्चों, यहां भी बेरिलियम का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। बेरिलियम ने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए हैं, that means दोनों हाइड्रोजन को एक एक इलेक्ट्रॉन दिया है, और उसके आउटरमोस्ट शेल की अगर मैं बात करूं तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? केवल और केवल दो ही इलेक्ट्रॉन होंगे। बात क्लियर है यहां तक? इसी तरह मैं बात कर सकता हूं बी सी एल थ्री की। अगर बोरोन के केस में मैं बात करता हूं तो केवल और केवल छह ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, आप देख पा रहे हैं, देख पा रहे हैं बच्चों। That means कुछ कंपाउंड मेरे ऐसे होते हैं जिसके अंदर ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता, फिर भी वो स्टेबल मॉलिक्यूल होते हैं। बात क्लियर है? ये पहला लिमिटेशन था हमारा किसका? octet rule का। सेकंड मैं बात करता हूं expansion of octet, that means electron efficient. वहां हमने क्या बोला था? वहां बोला था इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, वहां इलेक्ट्रॉन की कमी थी, और यहां हो जाएगा electron efficient, that means electron की एक्सेस है, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन है ऑक्टेट से भी, जिसे हम हाइपरवैलेंट भी बोलते हैं बच्चों। बात क्लियर है? तो इसके अंदर हम क्या पढ़ेंगे? Elements of third period and above third period have apart from three S and three P orbital, three D orbital are also available for bonding. ऐसे एलिमेंट जो थर्ड पीरियड के हैं या थर्ड पीरियड से भी आगे वाले एलिमेंट हैं, उनके अंदर थ्री एस होता है, थ्री पी होता है और थ्री डी ऑर्बिटल्स भी प्रेजेंट होते हैं। काहे के लिए? बॉन्डिंग के लिए। तो ऐसे कंपाउंड के अंदर क्या होता है? In number of compound of these element are More than 8 valence electron around the central atom. This is termed as the expanded octet. उनको क्या बोला जाता है? एक्सपेंडेड octet बोला जाता है, जिनके अंदर उसकी वैलेंस शेल में 8 से भी ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं बच्चों। कितने? 8 से भी ज्यादा इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। बात क्लियर है? That means here also octet rule does not follow. यहां भी octet rule फॉलो नहीं होगा बच्चों। क्यों नहीं होगा? क्योंकि octet rule तो हम यही बोलते हैं जिसकी वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो? 8 इलेक्ट्रॉन हो। फॉर एग्जाम्पल मैं बात करता हूं PCl5 की। बच्चों आप ये देख पा रहे हैं PCl5। अगर मैं यहां पर फास्फोरस के अराउंड में इलेक्ट्रॉन्स की बात करता हूं तो फास्फोरस ने 5 बॉन्ड बना रखे हैं बच्चों। कितने बना रखे हैं? 5 बॉन्ड बना रखे हैं। और 5 बॉन्ड का मतलब क्या हो गया बच्चों? एक बॉन्ड के अंदर 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो फास्फोरस ने टोटल 10 इलेक्ट्रॉन्स के साथ घिरा हुआ है। कितने इलेक्ट्रॉन्स के साथ? 10 इलेक्ट्रॉन के साथ घिरा हुआ है। That means phosphorus का ऑक्टेट एक्सपेंड कर गया है, उसने 8 से ज्यादा इलेक्ट्रॉन ले रखे हैं। बात क्लियर है यहां तक? इसी तरह मैं बात करूं SF6 की, किसकी? SF6 की। तो SF6 में आप क्या देख पा रहे हैं बच्चों, यहां पर देखिए SF6 में आप देख पा रहे हैं कि सल्फर ने 6 बॉन्ड बना रखे हैं और 6 बॉन्ड बना रखे हैं, इसका मतलब क्या हो गया बताइए? इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया कि सल्फर के पास 12 इलेक्ट्रॉन है उसके वैलेंस शेल के अंदर। That means इसने भी अपना ऑक्टेट एक्सपेंड कर लिया है। That means ये भी एक लिमिटेशंस हो गई है। बात क्लियर है? इसी तरह मैं बात करूं H2SO4 की, किसकी? H2SO4 की अगर मैं बात करता हूं तो सल्फर ने 2 तो डबल बॉन्ड बना रखे हैं ऑक्सीजन के साथ और 2 ही सिंगल बॉन्ड बना रखे हैं OH OH के साथ। बात क्लियर है? तो यहां पर क्या हो जाएगा? यहां पर भी आप देख पा रहे हैं सल्फर ने 6 बॉन्ड बना रखे हैं और 6 बॉन्ड मतलब 12 वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए। तो H2SO4 के केस में भी क्या हो जाएगा? H2SO4 के केस में हो जाएगा कि ऑक्टेट एक्सपेंड हो रखा है। बात क्लियर है? तो यहां पर आपने क्या देखा बच्चों, SF6 के अंदर और H2SO4 के अंदर दोनों के अंदर क्या थे? सल्फर का ऑक्टेट एक्सपेंड हो रहा था, वहां पर 12-12 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट थे। बात क्लियर है यहां तक? That means in सब के अंदर क्या हो रहा था? इन सब के अंदर सल्फर का ऑक्टेट एक्सपेंड हो रहा था। बट अगर मैं सल्फर की बात करूं, sulphur also form many compound in which the octet rule is obeyed. क्या बोला मैंने बच्चों? मैंने ये बोला कि सल्फर कुछ ऐसे कंपाउंड भी बनाता है जिसके अंदर octet rule क्या हो रहा हो, ऑबे हो रहा हो, फॉलो हो रहा हो। बात क्लियर है? फॉर एग्जांपल मैं बात करता हूं सल्फर डाइक्लोराइड की। किसकी? सल्फर डाइक्लोराइड की। आप ये मॉलिक्यूल देख पा रहे हैं, यहां पर सल्फर के पास कितने इलेक्ट्रॉन है बच्चों बताइए? यहां पर सल्फर के पास 8 इलेक्ट्रॉन है। कितने इलेक्ट्रॉन है? 8 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है यहां पर। That means यहां पर सल्फर एटम का क्या हो रहा है? ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है। क्या बना रखा है उसने? ऑक्टेट कंप्लीट कर रखा है। बात क्लियर है आपको यहां तक? तो ये बात थी हमारी एक्सपेंडेड ऑक्टेट की, या फिर मैं बोल दूं हाइपरवैलेंट की, या फिर मैं बोल दूं बच्चों कि एक्सपेंशन ऑफ ऑक्टेट की। बात क्लियर है यहां तक? अब मैं बात करता हूं बच्चों थर्ड लिमिटेशन की, ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स की। किसकी बच्चों? ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स की बात करता हूं कि इसके अंदर हम क्या पढ़ेंगे। In molecules with an odd number of electrons like nitric oxide, जिसे हम NO से दिखाते हैं, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जिसे हम NO2 से दिखाते हैं, the octet rule is not satisfied for all the atom. क्या बोला मैंने बच्चों? जिस तरह आप ये NO और NO2 देख पा रहे हैं, इन दोनों के अंदर भी नाइट्रोजन के अंदर क्या है, एक ऑड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, that means एक सिंगल इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, और सिंगल इलेक्ट्रॉन होने की वजह से क्या होता है, यहां पर भी octet rule फॉलो नहीं होता है बच्चों। और octet rule फॉलो नहीं हो रहा है, that means क्या हो जाएगा, ये भी लिमिटेशन हो जाएगी octet rule की। बात क्लियर है आपको यहां तक? तो हमने लिमिटेशन में क्या क्या पढ़ा बच्चों? हमने लिमिटेशन में तीन चीज पढ़ ली है। पहला हमने पढ़ा था कि एक तो हो सकता है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो, that means octet complete नहीं हो रहा हो, जिसे हमने क्या बोला, जिसे हमने हाइपोवैलेंट बोला था। एक हो सकता है इलेक्ट्रॉन 8 से ज्यादा हो, एक्सपेंडेड ऑक्टेट हो, जिसे हमने हाइपरवैलेंट भी बोला था। और एक हमने पढ़ा बच्चों ऑड इलेक्ट्रॉन कॉन्सेप्ट वाला, कि अगर एटम के अंदर ऑड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो वहां भी ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता है। बात क्लियर है? तो ये सब था लिमिटेशन ऑफ octet rule के बारे में। Thank you.